नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे जमीन के बारे में। बिहार में जमीनी विवाद का मामला सबसे ज़्यादा है। ऐसे में अब सरकार जमीन से जुड़े मामलों को सुलझाने का प्रयास कर रही है। इसके तहत अब जमीन के दस्तावेजों को डिजिटल कॉपी के रूप में करने जा रही है और जिससे यह आम लोगों के लिए काफ़ी आसानी से उपलब्ध होगा। अब सरकार की तरफ से कहा जा रहा है कि रैयतों को ज़मीन से जुड़े दस्तावेजों की डिजिटल कॉपी मामूली फीस पर अंचल पर ही उपलब्ध कराने के लिए आधुनिक सह डाटा सेंटर का संचालन को लेकर नियमावली लगभग तैयार कर ली गई है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग जून जुलाई में सभी अंचलों को यह उपलब्ध कराने की तैयारी कर चुका है, जिसके तहत अभिलेखों के प्रति लिपि प्राप्त करने के मानक संचालन प्रक्रिया यानी कि एसओपी भी तैयार कर ली गई है। रिकॉर्ड रूम में खतिहान, नक्शा, रजिस्टर टू सहित राजस्व एवं जमीन संबंधित 26 प्रकार के दस्तावेज डिजिटल फॉर्म में रहेंगे। लोगों को राजस्व कर्मी के पास जाने की जरूरत अब नहीं पड़ेगी। जमीन मालिकों को एक ही जगह से दस्तावेज देने की सहूलियत देने के लिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ई धरती योजना के तहत राज्य के सभी 534 अंचलों में आधुनिक अभिलेखागार भवन तैयार करा रहा है। आपको बता दें कि 436 अंचलों में यह दो मंजिला भवन बनकर तैयार हो चुका है। इन आधुनिक अभिलेखागार सह डाटा सेंटर में विभिन्न प्रकार के अभिलेखों को संरक्षित कर रखने के साथ साथ उसकी प्रतिलिपि को उपलब्ध कराने की कार्रवाई शुरू की जा रही है। इसके लिए प्रत्येक अभिलेखागार में चार कंप्यूटर, प्रिंटर व स्कैनर समेत सभी जरूरी उपकरण दिए जा रहे हैं। यहाँ पूरा काम सीसीटीवी कैमरे की नज़र में होगा। इस आधुनिक अभिलेखागार सह डाटा सेंटर से अभिलेखों की प्राप्ति प्राप्त करने की मानक संचालन प्रक्रिया की भी तैयारी की जा रही है, जो लगभग पूरी हो चुकी है। एसओपी के जरिए ही रिकॉर्ड रूम में कार्यरत कर्मी अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन करेंगे। इस एसओपी में यह तय किया गया है कि किस दस्तावेज के लिए क्या फीस ली जाएगी, आवेदन की कितने समय बाद उपलब्ध कराया जाएगा, किस दस्तावेज के लिए जमीन स्वामी को आवेदन के साथ कौन सा दस्तावेज संलग्न करना होगा, समय पर दस्तावेज उपलब्ध नहीं होता है तो रैयत कहाँ शिकायत कर सकता है आदि बिंदुओं को ध्यान में रखकर एसओपी बनाई गई है। बेल्ट्रॉन को करनी है ऑपरेटरों की नियुक्ति, यानी कि ये सब जितने भी काम कंप्यूटर पर होंगे वो बेल्ट्रॉन कंपनी के तहत की जाएगी। अपर मुख्य सचिव राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग विवेक कुमार सिंह का कहना है कि सभी अंचलों में जल्द ही मॉडल रिकॉर्ड रूम एक्टिव कर दिए जाएंगे। इसके लिए डाटा एंट्री ऑपरेटरों का नियोजन बेल्ट्रॉन या फिर अन्य एजेंसी के माध्यम से किया जा रहा है। इस दौरान उन्होंने यह भी कहा कि सभी जिलों में अपर समाहर्ता मॉडल रिकॉर्ड रूम के लिए नोडल अधिकारी होंगे। तो एक तरह से हम कहें कि अब जो है ज़मीनी विवाद को लेकर जो मामले सबसे ज़्यादा बिहार में हैं उसको निपटारा करने के लिए नीतीश सरकार पिछले कई दिनों से जो है एक्टिव दिख रही है। ऐसे में अब ज़मीनी कागज़ को जो है डिजिटल फॉर्म में ला रहे हैं, जिससे कि लोगों को इधर से उधर भटकना ना पड़े। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।